नमस्कार, आपकी एज 30 से 40 के बीच में है ना, तो संभल जाना। कहीं 60 साल बाद आपको इन बातों को लेकर पछताना ना पड़े, रिग्रेट न करना पड़े, क्योंकि 30 से 40 की एज वही होती जो करियर बनाने की एज होती है, सब कुछ कुछ करने की एज होती है। और उस भागा दौड़ भरी जिंदगी में इंसान कुछ न कुछ चीजें तो भूलते हुए जाता है और समय तो ऐसे निकलता है कि दौड़ता जाता है। और जब जिंदगी रिटायरमेंट के करीब आती है, जब इंसान रिटायर्ड हो जाता, फिर कुछ बातों को लेकर रिक्रिएट करता है, फिर कुछ बातों को लेकर पछतावा करता है कि यार मैंने मेरी लाइफ में ये क्यों नहीं किया। तो ऐसी क्या बातें हैं जो अभी आपको उसको एंजॉय करना चाहिए, क्योंकि यही एज होती है जो आपको एंजॉय कराती है, वरना समय निकलने के बाद आप कुछ नहीं कर पाते। तो कुछ ऐसी बातें क्या हैं जो आपको जाननी चाहिए इस एज में, वरना 60 साल के बाद आप रिक्रिएट करोगे, पछताओगे। नंबर वन, अगर अभी आपने ध्यान नहीं दिया तो फिर आप पछताओगे कि मैंने अपनी हेल्थ पर इन्वेस्ट क्यों नहीं किया। ध्यान रखना, यही एज है कि आप अपनी हेल्थ पर ध्यान दो, रोज योग करो, रोज एक्सरसाइज करो और रोज खान पीन पर ध्यान रखो। ध्यान रखना, अगर आपका स्वास्थ्य है ना तो सब कुछ है, आपका स्वास्थ्य नहीं होगा तो कुछ भी नहीं होगा। अगर 30 से 40 की एज में अगर आपको बीमारियों ने घेर लिया तो 60 साल बाद आप वाकई में पछताओगे कि यार मैंने अपने हेल्थ पर ध्यान क्यों नहीं दिया, मैंने अपने शरीर पर ध्यान क्यों नहीं दिया। पैसों की बचत करना शुरू कर देना, क्योंकि इसी एज में आप पैसा बचत कर पाओगे। फिर एक समय ऐसा आएगा कि अगर आपके पास पैसा नहीं रहेगा, कुछ भी नहीं रहेगा, उस वक्त कोई आपका साथ नहीं देगा। हर कोई पैसे मत उड़ाना, वरना 60 साल के बाद आपको रिग्रेट करना पड़ सकता है कि यार मैंने यार पैसे की बचत क्यों नहीं किया, मैंने पैसे इधर उधर क्यों उड़ाए, मैंने पैसों को सही जगह इन्वेस्ट क्यों नहीं किया। तो जब समय बीत जाए तब आपको रिग्रेट करना पड़े, ऐसा मत करना। पहले ही अभी इसी एज में थोड़ा बहुत सेविंग करना शुरू कर देना, थोड़ा बहुत पैसे की बचत करना शुरू कर देना। यही पैसे की बचत, यही सेविंग आपको जब रिटायरमेंट होगा ना, तब आपको बहुत बड़ा बेनिफिट देके जाएगी, और इतना बेनिफिट देगी कि आप अपनी रेस्ट लाइफ आराम से गुजार सकते हो।
ये रिग्रेट कभी मत करना कि मैंने अपने परिवार के साथ समय क्यों नहीं बिताया। ध्यान रखना, इंसान भाग दौड़ भरी जिंदगी में अपने परिवार के साथ समय नहीं बिता बिता सकता है, कहीं घूमने नहीं जा सकता है, कभी अपने बच्चों को, कभी अपने परिवार को सही समय नहीं दे पाता है। तो अपने परिवार के साथ में समय जरूर बिताना। जब समय निकल जाएगा, आपके बच्चे बड़े हो जाएंगे और तब आप रिग्रेट करो कि यार मैंने अपने बचपन में, अपने बच्चों के बचपन में उनके साथ नहीं खेला, मैंने अपने बच्चों के साथ समय नहीं बिताया, मैंने अपने परिवार के साथ समय नहीं बिताया। ऐसा रिग्रेट कभी मत करना। थोड़ा बहुत समय अपने परिवार के लिए निकालना, थोड़ा बहुत समय अपने माँ बाप के लिए, थोड़ा बहुत समय अपने समाज के लिए, थोड़ा बहुत समय अपने दोस्तों के लिए निकालना। यही तो ज़िंदगी है, वरना तो आप ऐसे ही आए और ऐसे ही चले जाओगे, क्या करोगे, कुछ नहीं कर पाओगे। साठ साल बाद ये रिग्रेट मत करना कि मैंने अपने समय को बर्बाद क्यों किया। एक एक समय की इंपॉर्टेंस समझना। अभी तो आप समय की महत्व तो नहीं समझोगे, समय ऐसे ही हर कोई बर्बाद कर रहे हो, टाइम पास कर रहे हो, ऐसे ही बैठे हो, रेस्ट कर रहे हो। लेकिन जब धीरे धीरे ऐसा समय आएगा ना, साठ साल बाद आप कहीं पछताना नहीं पड़े कि यार मैंने समय बर्बाद क्यों किया है। अगर मैं समय बर्बाद नहीं करता तो आज मैं भी उस जगह होता, आज मेरा भी रिटायरमेंट अच्छा होता और आज सभी लोग मेरा रिस्पेक्ट करते। तो समय बर्बाद कभी मत करना। साठ साल के बाद में समय को लेकर कभी पछताना मत। कहीं ये पछतावा मत करना, कहीं ये रिग्रेट मत करना कि मैं अच्छी जगह घूमने क्यों नहीं गया हूं। अभी ये एज है तीस से चालीस या पचास के बीच में एज है, अच्छी जगह घूमने चाहिए, फिर ये आराम से घूमिए। साठ साल बाद आपका शरीर आपका साथ नहीं देगा। आपके पास बहुत सारे पैसे होंगे, मान लिया आपके पास पैसे होंगे, लेकिन आप वो जो इंजॉय जवानी में कर सकते थे वो आप वृद्ध होने पर नहीं कर सकते। अभी आप घूमने का सही मजे ले पाओगे, अभी आप सही आनंद से घूम पाओगे, लेकिन जब साठ साल बाद अगर आप कहीं घूमने जाओगे ना, तो आपका शरीर, आपका हेल्थ, आपकी बॉडी साथ नहीं देगी। इसलिए अभी थोड़ा समय निकालिए, सब कभी-कभी परिवार के साथ घूमने भी जाइए। कभी आपको ये रिग्रेट नहीं करना पड़े साठ साल के बाद यार मैं अच्छी जगह घूमने क्यों नहीं गया। तो कुछ ऐसी बातें हैं जो अभी उसको ध्यान दे, वरना आपको साठ साल बाद रिग्रेट करना पड़ सकता है।